Hi friend, welcome to my channel SK Sonu tech world. देखिए फ्रेंड, इस वीडियो के माध्यम से हम आपके बहुत सारे कमेंट का जवाब देंगे, क्योंकि बहुत सारा कमेंट आ चुका है तो जवाब देना भी उचित है। चलिए वीडियो को शुरू करेंगे, उससे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबा दें ताकि आने वाली और जानकारी आप सभी को सबसे पहले मिले। देखिए फ्रेंड, पहला कमेंट हम बताते हैं आपको जो आया है। स्नातक पार्ट वन सेशन बाईस पच्चीस में एडमिशन कब से होगा JP University में। देखिए फ्रेंड, JP University में नामांकन के लिए पहले आपको ऑनलाइन अप्लाई करना पड़ता है, उसके बाद आपको मेरिट लिस्ट में नाम आता है, उसके बाद आपका एडमिशन होता है। एडमिशन की प्रक्रिया कब से शुरू होगी, यानी कि ऑनलाइन कब से होगा, तो फ्रेंड इसके लिए आपको इंतज़ार करना पड़ सकता है। इसके लिए आपका जून तक डेट जो है वो आ सकता है, क्योंकि आप कल के पेपर में देखे होंगे, हिंदुस्तान के पेपर में, जिसमें बताया गया है कि आपको इसके लिए अभी लंबा इंतज़ार करना पड़ सकता है जब तक यूजीसी का गाइडलाइंस नहीं आता है। तो अभी आपको इंतज़ार करना पड़ सकता है, अभी आप लोग वेट कीजिए। जैसे ही इसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन आएगा मैं कोशिश करूंगा आपको सबसे पहले ज़रूर बता दूं। चलिए फ्रेंड, अगला कमेंट है बहुत से छात्रों का, उसको हम एक एक करके देखते हैं और आपको बताते हैं। चलिए, एक स्टूडेंट का कमेंट आया है जिनका नाम है निभा राय। इनका कमेंट है, सर एक न्यूज सुनने में आ रहा है कि जिनका एक से पाँच नंबर के बीच कम है उनको ग्रेस मार्क देकर पास किया जाएगा, इसके बारे में आप कोई वीडियो बनाइए सर, क्या ये न्यूज सच है या फेक है। देखिए फ्रेंड, ये जो बातें हैं छात्र संघ के द्वारा यूनिवर्सिटी के कुलपति डॉक्टर फारूक अली के सामने उठाया गया था, लेकिन अभी इस पर कोई ऑफिशियल बयान नहीं आया है कि यह नियम लागू होगा कि नहीं होगा। अभी आपको इसके लिए वेट करना होगा जब तक आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी नहीं होता है। तो अभी इसके लिए आप वेट कीजिए, जैसे ही इसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन आएगा मैं आपको ज़रूर बताने की कोशिश करूंगा। चलिए अगला कमेंट देखते हैं। अगला कमेंट है प्रदीप कुमार का। इनका कमेंट है, सर मेरा TDC part three अठारह इक्कीस का फॉर्म फिलअप करते टाइम प्रैक्टिकल नंबर छूट गया है, सुधार का कोई तरीका है कि नहीं। देखिए फ्रेंड, अगर आपका छूट गया है तो आप अपने कॉलेज में कांटेक्ट कर सकते हैं अपने प्रिंसिपल से, वो आपको ज़रूर कुछ ना कुछ सुझाव देंगे। मेरे पास इसकी कोई जानकारी नहीं है, अगर जानकारी रहती तो मैं आपको ज़रूर बताता, क्योंकि मुझे जो जानकारी होती है वही आपको शेयर कर पाता हूँ। चलिए अगला कमेंट देखते हैं। अगला कमेंट है छोटी कुमारी का। इनका कमेंट है कि सर बताइए कि जो प्रमोटेड रिजल्ट हुआ है स्नातक पार्ट वन सेशन उन्नीस बाईस का या स्पेशल का, उनका रिजल्ट सुधरेगा कि नहीं सुधरेगा।
देखिए, अभी तो इस पर जांच चल रहा है, 10 तारीख तक यानी कि 10/5/2022 तक जांच चलेगा। उसी के बीच में आपका जो भी रिजल्ट में प्रॉब्लम है उसको सुधार करके जारी किया जाएगा। ये तो निर्भर करता है JP University पर कि वो किसको सुधार करेगा, किसको सुधार नहीं करेगा। आपको अभी वेट करना होगा इसके लिए। अगला कमेंट है सुनीता कुमारी का। इनका कमेंट है कि सर बताइए स्नातक पार्ट टू सेशन 19-22 का परीक्षा फॉर्म कब से भरा जाएगा। देखिए, अभी तो एडमिशन होगा उसके बाद ही परीक्षा फॉर्म भरा जाएगा। अभी तो 19-22 का रिजल्ट ही क्लियर नहीं हुआ। अभी तो रिजल्ट को कम से कम क्लियर होने दीजिए, रिजल्ट क्लियर होगा उसके बाद ही इस पर कोई इन्फॉर्मेशन आएगा। तो आप इस बात को समझ गए होंगे। चलिए अगला कमेंट हम लोग देखते हैं। उसके बाद कमेंट है कि सर बताइए कि स्नातक पार्ट वन सेशन 19-22 का मार्कशीट कॉलेज में कब तक आएगा। देखिए फ्रेंड, ये बताना संभव नहीं है, लेकिन जिस तरह से बताया गया कि 6 मई के पहले आपका मार्कशीट आपके कॉलेज में आ जाएगा, लेकिन उसी बीच में क्या हुआ कि रिजल्ट जो पेंडिंग है, प्रमोटेड है, बहुत सारा इधर से उधर हुआ है, उसको लेकर जांच कमेटी गठित कर दी गई। जब तक जांच होगा नहीं तब तक आपका मार्कशीट आपके कॉलेज में आएगा नहीं। तो अभी आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन के लिए वेट करना होगा, उसके बाद ही कोई इन्फॉर्मेशन मैं दे पाऊंगा। चलिए अगला कमेंट देखते हैं। देखिए फ्रेंड, अगला कमेंट एक और आ जाता है कि स्नातक पार्ट वन सेशन 20-23 का पार्ट वन का परीक्षा फॉर्म कब से भरा जाएगा। देखिए फ्रेंड, आप सभी लोगों को बता दूं कि अभी तक आप रजिस्ट्रेशन नहीं लिए हैं तो पहले तो आप रजिस्ट्रेशन को जरूर ले लें। रजिस्ट्रेशन अगर नहीं लेंगे, अगर उसमें कुछ गड़बड़ हो जाएगा तो उस समय सुधार करने में प्रॉब्लम होगी। तो अभी तक आप रजिस्ट्रेशन नहीं लिए हैं तो अपने कॉलेज जाकर रजिस्ट्रेशन हर हाल में पहले ज़रूर ले लें। उसके बाद आपको एक और बात बता दूं कि बहुत सारे पूछ रहे हैं कि परीक्षा फॉर्म कब भरा जाएगा। तो जब तक 19-22 स्नातक पार्ट वन का रिजल्ट क्लियर नहीं होगा तब तक आपका परीक्षा फॉर्म नहीं भरा जाएगा, क्योंकि जो लोग 19-22 के साथ पार्ट वन में फेल होंगे, प्रमोटेड होंगे, वो आप ही के साथ एग्जाम देंगे। तो अभी आपको वेट करना। उसके बाद अगला कमेंट है बहुत सारे छात्रों का कि सर बताइए कि स्नातक पार्ट थर्ड सेशन 18-21 का परीक्षा कब होगा। तो देखिए फ्रेंड, इसके लिए अभी आपको वेट करना होगा, क्योंकि आप सभी को मालूम है कि अभी पार्ट वन के चलते बहुत से छात्रों का पार्ट थ्री का परीक्षा फॉर्म नहीं भरा गया है। 14 मई तक अंतिम तिथि है परीक्षा फॉर्म भरने की, उसके बाद ही इस पर कोई इन्फॉर्मेशन आएगा।
उम्मीद है कि अगले मंथ आपका परीक्षा को लेकर जरूर कोई ना कोई इन्फॉर्मेशन आने वाला है। तो आप लोग अभी से ही तैयारी में लग जाइए, जी जान लगाकर तैयारी कीजिए, क्योंकि आप सभी देख पा रहे हैं कि किस तरह से रिजल्ट हो रहा है JP University. और अभी तक आप तैयारी करना शुरू नहीं किए हैं तो तैयारी करना शुरू कर दें। अगर आप लोग क्वेश्चन बैंक नहीं लिए हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, जहां से आप क्वेश्चन बैंक को ले सकते हैं और उसमें देख पाएंगे कि किस तरह से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है और उस लेवल से आप आसानी से तैयारी कर पाएंगे। बहुत बार तो ऐसा भी होता है कि बार बार क्वेश्चन को रिपीट कर दिया जाता है तीन चार साल के अंदर, तो उस क्वेश्चन बैंक में आपको पाँच साल का क्वेश्चन बैंक मिलेगा, जिससे आपको तैयारी करने में मदद मिलेगी और आपका जो क्वेश्चन रिपीट कर जाता है तो आपको बल्ले बल्ले हो जाएगा। तो अगर आप क्वेश्चन बैंक नहीं लिए हैं तो क्वेश्चन बैंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से जाकर परचेज कर सकते हैं, जिसका आपको पीडीएफ में उपलब्ध करा दिया जाएगा। तो फ्रेंड, इस तरह से मैं आपके उन सारे कमेंट का रिप्लाई दे दिया हूं जो जरूरी था। तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को जरूर दबा दें ताकि आने वाली और जानकारी आप सभी को सबसे पहले मिले। फ्रेंड, फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।